नमस्कार, स्वागत है आप सभी का यूपी ट्रिपल एस सी mukhya sevika bharti को लेकर के बड़ी अपडेट यहाँ पर है और पीईटी कट ऑफ को लेकर के जो भी चीज़ें हम आपको आज बताने वाले हैं यही सारी अपडेट पीईटी कट ऑफ को लेकर के। जब फॉर्म भरे गए थे, आवेदन कंप्लीट हो गए थे आप सभी के, उसके कुछ दिन बाद से यानी तीन महीने से भी ज़्यादा समय पहले से ही हमने आपको पीईटी की जो भी कट ऑफ बताई है। आप फाइनली जब शॉर्ट लिस्ट की नोटिस आ जाएगी या फिर आज जो आपको बताने वाले हैं लगभग उतनी ही पीईटी की कट ऑफ आप सभी को देखने को मिलने वाले हैं। जो कुछ भी जानकारी आप सभी को दी जाती है उसमें हमारी पूरी कोशिश होती है कि वो जानकारी सही रहे, ऑथेंटिक रहे। बहुत सारे लोग कॉपी पेस्ट करने वाले होते हैं, वही चीज़ें वो अपने प्लेटफॉर्म से वीडियो में बताएंगे, बताने दीजिए, सबको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बस आप ये समझ लीजिए, कोई भी जानकारी जब आपको किसी भी सोर्स से ऑथेंटिक सही जानकारी देने का प्रयास होता है तो उसमें कितनी मेहनत लगती है। तो थोड़ा सा रिक्वेस्ट आप सभी से भी होता है कि आप लोग भी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करेंगे ताकि सभी तक वो सही जानकारी भी पहुंच जाया करेगी। इसके अलावा देखिए दो चीज़ें हमने और ऑलरेडी बताई हुई है, हम पहले उसी को बात कर लेते हैं। एक बार मैं रिपीट करना चाहता हूँ, उसके बाद जितनी भी चीज़ें यहाँ पर हमने थंबनेल में लिखी हुई है उस पर बात करेंगे। Pet cut off, exam date और शॉर्टलिस्ट की नोटिस को लेकर के। आपसे स्नातक में वो स्पेसिफिक सब्जेक्ट मांगा गया है, कहीं पर भी ये नहीं लिखा गया है कि स्नातक की थर्ड ईयर में वो सब्जेक्ट होना अनिवार्य है। उसी समय बहुत सारे लोग बताने वाले होंगे और गलत चीज़ें भी लोग बता देते हैं, और आप लोग जब चीज़ों को उसी प्रकार से कर लेते हैं, बहुत सारी बहनें तो बहनों ने फॉर्म ही नहीं भरा था, उन्हें लगा पता नहीं एलिजिबल होंगे कि नहीं होंगे, हमारे थर्ड ईयर में वो सब्जेक्ट है ही नहीं। तो जिनके भी थर्ड ईयर में सब्जेक्ट ना हो, बाकी लोग जो बता रहे हैं उनको बताने दीजिए। नुकसान किसका होगा? जो लोग दावा करते हैं कल को अगर आपका नुकसान हुआ तो उसमें जिम्मेदारी वो लोग लेने आएंगे, आप स्वयं जा कर के उनसे पूछ लीजिए एक बार। इससे अच्छा होगा कि आपको थोड़ा भी अगर डाउट लगे कि नहीं पता नहीं हम बाद में एलिजिबल होंगे कि नहीं होंगे, तो एक बार हमें आयोग में जा कर के, जो भी लखनऊ की या लखनऊ के आसपास की बहनें हो, आयोग में जा कर के बात कर लें सीधे सीधे डायरेक्टली कि सर हमारे थर्ड ईयर में सब्जेक्ट नहीं है, बट बट दो दो साल हमारे सब्जेक्ट है वो जो विषय मांगा गया है स्नातक में, ग्रेजुएशन में, तो हम एलिजिबल है कि नहीं है। बाकी जिनके भी फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में वो सब्जेक्ट है लेकिन थर्ड ईयर में अगर वो सब्जेक्ट नहीं है, आप तैयारी करिए। शॉर्ट लिस्ट की नोटिस आने के बाद आप लोगों को एग्जाम डेट भी मालूम पड़ जाएगा बिल्कुल कंफर्म। बाकी एक्सपेक्टेड एग्जाम डेट आपको बताने वाले हैं, तैयारी आप लोग करिए। दूसरी चीज़ देखिए, कुछ लोग हमें कमेंट करके बत, लगते हैं समझाने कि नहीं स्नातक का मतलब क्या होता है या समकक्ष का मतलब क्या होता है। तो जो भी चीज़ें हम बता रहे हैं उसको अगर आप ध्यान से सुनेंगे तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। उन बहनों से या उन भाइयों लोगों से बस इतना ही निवेदन है। स्नातक का सीधा सा मतलब है आप कोई भी ग्रेजुएशन हो और जब जहाँ एलिजिबिलिटी लिखी हुई है उसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कला में स्नातक अथवा समकक्ष उपाधि, तो स्नातक की ही समकक्ष उपाधि देखी जाएगी। अगर आप बी ए हैं और इसके अलावा अगर आप बी एस सी हैं, अब ध्यान दीजिएगा बी एस सी का मतलब केवल बायो बायो बायोलॉजी जूट जूट बायोलॉजी हो गया, जूलॉजी हो गया, बॉटनी हो गया या मैथ, ये यही सब सब्जेक्ट नहीं होते हैं। अगर किसी ने होम साइंस से किया हो स्नातक और उनके वहाँ यहाँ पर उस कॉलेज से या फिर उस यूनिवर्सिटी से वहाँ पर बी एस सी बोला जाता है उनकी उपाधि को, स्नातक उपाधि को। इसका मतलब ये नहीं कि वो एलिजिबल नहीं है भर्ती के लिए, वो शत प्रतिशत एलिजिबल है, क्योंकि विषय के आधार पर स्नातक देखा जाएगा। अब अगर बी ए की जगह बी एस सी बोला जाता है उनके कॉलेज में या उनके विश्वविद्यालय में, तो इससे वो लोग ऐसा नहीं कि वो एलिजिबल नहीं रहेंगे भर्ती के लिए। ये तो बहुत सिंपल सी बहुत छोटी सी चीज़ थी जिसमें अभी तक कुछ लोगों को डाउट हो सकता हो, तो बिल्कुल डाउट क्लियर कर लीजिए आप लोग और तैयारी शुरू कर दीजिए। तैयारी पहले से ही मैंने करने के लिए आप सभी को बोला था, तीन महीने से नुकसान होने पर आप लोग पूछते हैं ना कि हमें पहले से पता नहीं था, इसीलिए हमारी बस इतनी कोशिश होती है कि सभी तक सही जानकारी कैसे पहुंचे। इसीलिए हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप लोग वीडियो को शेयर कर दिया करें, लाइक कर दिया करें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लेंगे, तो आगे की जो भी वीडियोज अपलोड होंगी वो आप सभी तक पहुँचेंगी। उसमें केवल और केवल नुकसान होता है उन बहनों का जिन तक सही जानकारी नहीं पहुंच पाती है, इसीलिए बार बार ये लाइन हम रिपीट करते हैं हर वीडियो में। तो जिनके भी स्नातक में तीनों साल सब्जेक्ट नहीं है, आप भी तैयारी करें। जिन्होंने होम साइंस किया है, चाहे बी ए के नाम से हो चाहे बी एस सी के नाम से हो। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, मैंने यहाँ पर जो साइंस के सब्जेक्ट होते हैं उन लोगों के लिए नहीं बोला है कि वो लोग भी एलिजिबल हो जाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। सब्जेक्ट के हिसाब से देखा जाएगा। Sociology, social work, nutrition and एक करके है उसमें, और होम साइंस, तो ये चार में से कोई भी एक विषय आपके होने चाहिए स्नातक में, तीनों साल में हो या फिर कम से कम दो साल में हो। अगर थर्ड ईयर में होता है तो नोटिफिकेशन में स्पष्ट रूप से लिखा जाता है। जिन लोगों को थोड़ा भी डाउट लग रहा है, हमने के वी एस का नोटिफिकेशन दिखाया था जहां पर लिखा हुआ है। इसी तरह से मैं आपको कई नोटिफिकेशन दिखा सकता हूं जहां पे लिखा होता है कि थर्ड ईयर में वो स्पेसिफिक सब्जेक्ट रहेगा तभी आप एलिजिबल होंगे। चलिए यहाँ पर देख लीजिए, हमने क्या बताया था पी ई टी कट off में आप सभी को कि अगर एक नंबर है तब भी, भी आपको उम्मीद रखनी है कुछ कैटेगरी में, जैसे S C category, S T category, E W S में भी लगभग जो है कट ऑफ बहुत कम रहने वाली है, हो सकता है पाँच नंबर से कम रहे, पाँच नंबर से कम वालों को भी मौका मिल जाए। ओ बी सी कैटेगरी में है आपके लिए कट ऑफ जो है पाँच से दस नंबर के बीच में रह सकती है। थोड़ा बहुत देखिए हो सकता है दस से ग्यारह हो जाए, बारह हो जाए, तो आप नाराज़ नहीं होंगे, क्योंकि बिल्कुल एग्जैक्टली तो आपको नहीं बता पाएंगे, लेकिन जितना भी हमने आपको बताया है दो तीन नंबर चार नंबर ही इधर उधर हो सकता है बस।
इसी तरह से आप जनरल हैं तो दस नंबर के अगर आप आसपास हैं तो आपको मौका मिलना है। पच्चीस नंबर, तीस नंबर, पैंतीस नंबर जो लोग बता रहे हैं उनको बताने दीजिए, नुकसान किसका होगा। मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ कि अगर आपको एग्जाम देने के लिए मौका मिला और आप तीन महीने पहले से उनकी बात सुनते हुए आ रहे हैं, आप आपने तैयारी की नहीं, आपको मौका मिल गया, नुकसान किसका होगा? आप क्या उनसे पूछने जाएंगे भैया आपने गलत जानकारी क्यों दी? कोई जिम्मेदारी नहीं लेता है। और पचानवे परसेंट से ज़्यादा लोग कॉपी पेस्ट करते हैं और उन लोग कॉपी पेस्ट करने वालों से भी निवेदन होता है कि भैया सही जानकारी आप दीजिए, ऐसा नहीं कि आप यहाँ से सुन के कुछ गए और अपने यहाँ जाकर के कुछ आप और जानकारी दे रहे हैं उसमें जोड़ करके अपने हिसाब से या अनुमान से। तो ऐसे ना करें, क्योंकि आपको जितने भी लोग सुनने वाले होंगे कहीं ना कहीं कुछ लोग उसको फॉलो भी करने की कोशिश करते हैं, तो वहाँ पे गलतियाँ होती हैं, नुकसान उनका होता है। एक यहाँ पर आप सभी के लिए और भी अच्छी खबर हम देने वाले हैं। तो ये हो गया P E T cut off, general के लिए बता दिया हमने, दस नंबर के अगर आप आसपास हो तो भी आप तैयारी करें। ओ बी सी में पाँच से दस नंबर हो, ई डब्ल्यू एस में अगर आपके पाँच से कम नंबर भी हो। अब देखिए इन यहाँ जितने नंबर हमने बता दिए, अगर इससे ज़्यादा नंबर आपके हैं तो आपको पूछने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। तैयारी करिए, shortlist की नोटिस आ जाएगी, क्लियर हो जाएगा, आपकी पढ़ाई तैयारी कभी बेकार नहीं जाएगी। वो तो हम शुरू से कहते आ रहे हैं कि मान लीजिए एक प्रतिशत ऐसा आपको मौका न मिल पाया कम नंबर होने की वजह से, कोई पछतावा नहीं, लेकिन अगर मौका मिला आपने तैयारी नहीं की है, वहाँ पे नुकसान बहुत ज़्यादा आपका हो जाएगा। जैसे कुछ लोग फॉर्म नहीं भर पाए, हमारे तीनों साल तो सब्जेक्ट है नहीं, कुछ लोगों ने बता दिया है, और अभी भी कुछ बहनें हो सकता है तैयारी न कर रही हों कि हमारे तीनों साल तक सब्जेक्ट है नहीं, हम तैयारी करें कि ना करें। कुछ लोग फॉर्म नहीं भर पाए, कुछ लोग तैयारी नहीं कर रहे होंगे। इसी तरह से जिनके B S C home science subject हो, बी एस सी के नाम से उनका स्नातक हो गया हो, हो सकता है वो लोग भी तैयारी न कर रहे हों किसी के कहने से। तो आप सभी लोग तैयारी करते रहिए, क्योंकि आप लोगों का नुकसान हो रहा है इसमें, किसी के गलत जान, कुछ लोगों का तो नुकसान हो चुका है जो आवेदन नहीं किए होंगे। ठीक है, तो जितना भी हमने आपको पेट की कटाव बताई है, एस सी एस टी में एक नंबर भी अगर आपके हो तो भी आप पूरी उम्मीद रखें। बाकी उसके अदर जो कैटेगरी है, पाँच नंबर, छः नंबर, चार नंबर, सात नंबर, हमने बता दिया आपको कैटेगरी वाइज लगभग कितने नंबर हो तो आप उम्मीद रख सकते हैं। तो एक यहाँ पर अच्छी खबर आप सभी के लिए और है कि जितने भी हमने क्लासेस करा दी हैं पहले की, वो क्लासेज अगर आपने ना देखी हो तो जा करके जरूर एक बार फिर से देख लीजिए। और आगे आपको हम कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के प्रैक्टिस सेट कराने वाले हैं। और जब भी कोई समय आपको नहीं बता रहे हैं हम, कोई समय फिक्स नहीं है, लेकिन जब भी आपको हम वो वीडियो अपलोड कर देंगे, क्लास डालेंगे, आप चैनल को अगर सब्सक्राइब किए रहेंगे, नोटिफिकेशन में आप ऑल नोटिफिकेशन और जो आइकन होता है बेल आइकन सब्सक्राइब के सामने, उसको आप ऑन रखिएगा तो आपको नोटिफिकेशन ज़रूर जाएंगे वीडियो अपलोड की। वो क्लासेज आप ज़रूर देख लीजिएगा। ठीक है, अब यहाँ पर अंतिम बात देख लीजिए, शॉर्ट लिस्ट की नोटिस हमने क्या बताया था आप सभी से कि नवंबर लास्ट या दिसंबर के फर्स्ट वीक तक आ, आना चाहिए। बाकी यूपी ट्रिपल एस जब आयोग की बात होती है तो वहाँ पे आप दस पंद्रह दिन बीस दिन और आगे बढ़ जाइए, तो ये नोटिस आपको दिसंबर में ही देखने को मिल जाएगी, इसी महीने आपको देखने को मिल जाएगी। कोई डेट आपको हम यहाँ पर नहीं बता पाएंगे, लेकिन जब आना होगा तो दो तीन दिन चार दिन पहले आपको कंफर्म चीज़ें बता दी जाएंगी।
परीक्षा आपकी अभी भी जनवरी में ही होने के चांस निन्यानवे परसेंट है, भले ही जनवरी लास्ट तक क्यों न हो जाए। बहुत अगर लेट हुआ तो फरवरी के फर्स्ट वीक तक जा सकता है, तो वो आप हफ्ता भर आप आगे मान के चलें, आगे थोड़ा सा हो जा सकता है समय, लेकिन आपकी पूरी तैयारी जनवरी मंथ को मान करके ही होनी चाहिए। आप फरवरी मान के मत चलें। अगर जनवरी में ही कोई एग्जाम डेट आ गया, बाईस जनवरी, पच्चीस जनवरी, छब्बीस जनवरी, सत्ताईस जनवरी, छब्बीस नहीं सॉरी, कोई और सत्ताईस अट्ठाईस ऐसे कोई डेट मिल गई आपको, तो फिर नुकसान आप लोगों का बहुत ज़्यादा हो जाएगा। ठीक है, आप लोग सोचेंगे फरवरी में डेट भी जा सकती है, आयोग है तो वहाँ पे भी, भी डिले हो सकता है, तो नहीं, जहाँ पे आपको तैयारी करनी हो वहाँ पे आप थोड़ा समय कम मान करके तैयारी करें। जो आपके पास अतिरिक्त समय अगर आगे मिलेगा तो उसमें आप चीज़ों को रिवाइज कर सकते हैं। और उम्मीद करते हैं आपने वीडियो को पूरा ज़रूर सुना होगा। अगर ना सुना हो तो प्लीज़ एक बार वीडियो को आप फिर से पूरा सुन लीजिए और वीडियो को आप सभी लाइक ज़रूर कर दीजिएगा सभी लोग। इसके बाद शेयर आप जितना कर सकते हैं कर दीजिएगा, ताकि जितने भी मुख्य सेविका की फॉर्म भरने वाली बहनें सभी लोग ये जानकारी उन तक सही जानकारी पहुंच सके। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।